और इसी बीच जम्मू कश्मीर से एक बड़ी खबर आ रही है। आपको बता दें, जहाँ डोडा में एक Pakistani आतंकी को सेना की ओर से मार गिराया गया है। पिछले कुछ दिनों से आप लगातार देख रहे हैं कि किस तरीके से घाटी का माहौल खराब करने की जो कोशिश है वो यहाँ पर की जा रही है, लेकिन सेना मुंहतोड़ जवाब देती हुई नजर आ रही है। जम्मू के डोडा में Pakistani आतंकी को ढेर किया गया है। इस वक्त की ये बड़ी जानकारी आपको लगातार दे दें कि जिस तरीके से आतंकियों की ये नापाक हरकतें हैं वो यहाँ पर मंसूबे उनके फेल करती हुई सेना नजर आ रही है। अमेरिकी राइफल भी मारे गए आतंकी के पास से यहां बरामद किया गया है, यानी कि जाहिर है कि वो जिस मंशा के साथ में यहां पर घात लगाए बैठा था वो आप समझ सकते हैं। आतंकी के पास से अमेरिकी राइफल बरामद किया गया है। डोडा में एक Pakistani आतंकी को सेना की ओर से ढेर कर दिया गया है।
डोडा में सुरक्षा बलों को बड़ी कामयाबी मिली है। एक Pakistani आतंकी को सुरक्षा बलों ने मार गिराया है। पूरे इलाके को जो है अब सुरक्षा बलों की तरफ से कॉर्डन कर दिया गया है। आपको दिखा दें कि घने जंगलों का ये इलाका है। Republic Media Network इस वक्त ग्राउंड जीरो पर पहुंचा है। पूरे इलाके को सुरक्षा बलों की तरफ से घेर लिया गया है। बता दें कि मारे गए Pakistani आतंकी से सुरक्षा बलों को भारी मात्रा में गोला बारूद और हथियार बरामद हुए हैं, जिसमें कि अमेरिकी निर्मित एम फोर कार्बाइन भी है, जो खासतौर पर जैश अपने कमांडर्स को देकर भेजता है। पूरे इलाके को अगर आप देखेंगे ठीक सामने तो सुरक्षा बलों की तरफ से घेर लिया गया है। तमाम आला अधिकारी इस वक्त मौके पर मौजूद हैं और कोशिश ये है कि जल्द से जल्द इस पूरे इलाके को सर्च किया जाए। माना जा रहा है कि दो से तीन आतंकियों का ये ग्रुप था जिसे कि सुरक्षा बलों ने घेरा। जम्मू कश्मीर पुलिस, भारतीय सेना की चार राष्ट्रीय राइफल्स और नौ पैरा का यह संयुक्त अभियान था जिसमें कि एक आतंकी को अभी तक मार गिराया गया है। पूरे इलाके को अब सुरक्षा बलों की तरफ से आप देखिए कॉर्डन कर दिया गया है। ठीक सामने ही वो ढोक है जहां पर आतंकी छिपे बैठे थे। ये वही आतंकी हैं जिन्होंने कि तेरह जून को सुरक्षा बलों को निशाना बनाया था, जिसके बाद operation को लॉन्च किया गया था। घने जंगल का इलाका है सरजीवन। अगर एक बार पूरा आपको 360 डिग्री व्यू दिखा पाएं तो यहां पर आप देखेंगे कि पूरे इलाके को सुरक्षा बलों की तरफ से घेर कर अब operation लगातार जारी है। कोशिश की जा रही है कि जल्द से जल्द दो से तीन आतंकी जो छिपे बैठे हैं उन सभी आतंकियों को मार गिराया जाए। जम्मू कश्मीर पुलिस, भारतीय सेना का संयुक्त अभियान, स्पेशल फोर्सेज को इस operation में इंडक्ट किया गया है। खासतौर पर जो लोकल इनपुट जनरेशन थी वो इस वक्त जो है जम्मू कश्मीर पुलिस के लिए काम की है। लोकल इनपुट के सहारे पुलिस ने एक बड़ा operation संयुक्त सुरक्षा बलों के साथ मिलकर निकाला है और अब आप देखेंगे तो पूरे इलाके को घेर लिया गया है। कोशिश ये है कि जल्द से जल्द इस पूरे एरिया को क्लियर किया जाए, उन आतंकियों को मार गिराया जाए जो इस इलाके में एक्टिव हैं। यहाँ से आगे चंद मीटर की दूरी पर वो एनकाउंटर स्पॉट है जहां पर लगातार सुरक्षा बलों के साथ operation जारी है। उस बीच आप देखिए कि अतिरिक्त सुरक्षा बल भी लगातार operation साइट की तरफ पहुंच रहे हैं। चाहे बात सीमा सशस्त्र सीमा बल की की जाए, उनके भी तमाम आला अधिकारी और कमांडोज जो हैं वो इस operation साइट में इंडक्ट किए जा रहे हैं। ग्राउंड जीरो से एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपको Republic Media Network की इकलौता ऐसा चैनल जो ग्राउंड जीरो पर मौजूद है और लगातार पल पल की अपडेट आपको डोडा एनकाउंटर में बता रहा है, जहां सुरक्षा बलों ने आतंकी हमले के पंद्रह दिन के भीतर ही उन आतंकियों को मार गिराया जो लगातार इस घने इलाके में जंगलों में छिपे हुए थे। ढोकों का सहारा लेकर कोशिश ये कर रहे थे कि बड़े आतंकी हमले को अंजाम दिया जाए। जिस तरह से एम फोर कार्बाइन राइफल जो मिली है उससे ये दर्शाता है कि यह आतंकी जो है जैश का बड़ा कमांडर हो सकता है, क्योंकि जैश अपने बड़े कमांडर्स को ही एम फोर कार्बाइन राइफल देता है। इसके साथ साथ विलेज डिफेंस गार्ड जो हैं वो आप देखेंगे यहाँ पर तैनात हैं। वीडीजी को एक बार फिर से सुदृढ़ करने की कोशिश की गई है, क्योंकि लोकल इनपुट जनरेशन में वीडीजी का कोई भी मुकाबला नहीं है। विलेज डिफेंस ग्रुप वो आम लोग जिन्होंने कि हथियार उठाए थे और उन्नीस सौ नब्बे में भी आतंकवाद का पूरा खात्मा किया था। एक बार फिर से वीडीजी के हाथों में हथियार, उसके साथ साथ सुरक्षा बल पूरे इलाके में तैनात और कोशिश हुई कि जल्द से जल्द इस operation को खत्म किया जाए, जिस operation में दो से तीन जैश के आतंकी बताए जा रहे हैं। एक आतंकी को अभी तक मार गिराया गया है और।
तो घाटी में आतंकियों की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। आतंकियों को लेकर के जो सेना का operation ऑल आउट है लगातार चल रहा है और डेरा में आतंकी को ढेर कर भी दिया गया है।